दोस्तों वैसे तो सपने लगभग हम सभी लोग देखते हैं, लेकिन दोस्तों सपनों का सही मतलब हम नहीं समझ पाते हैं, इसलिए हम इसको इगनोर कर देते हैं. लेकिन दोस्तों आज हम आपको कुछ ऐसे ही सपनों का मतलब बताने वाले हैं, जो आपको अमीर बना सकते हैं सपनों का सही मतलब जानकर आप अपने जीवन में बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं, अपनी किस्मत को बदल सकते हैं जी हाँ दोस्तों आज हम आपको ऐसे सपनों का सही मतलब बताने वाले हैं। दोस्तों बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब जरूर कर ले। दोस्तों स्वपन शास्त्र के अनुसार हर सपने का अपना एक महत्व होता है। ऐसा कहा जाता है कि सपने हमें भविश्य में होनी वाली घटनाओं के बारे में संकेत देते हैं। हालां कि कुछ सपने सकारात्मक होते हैं तो कुछ नकारात्मक। ऐसे में आज हम आपको कुछ शुब सपनों के बारे में बताएंगे जिनसे आपको पता चलेगा कि आपको सफलता जल्द मिलने वाली है और आप जल्द ही अमीर होने वाले हैं। पहला सपना सपने में सफेद रंग का सांप देखना यदि सपने में सफेद रंग का सांप देखें तो यह भी जल्द ही बहुत सारा पैसा मिलने का इशारा है, कारोबार में उन्नती मिलती है सपने में काला सांप देखने का मतलब यदि सपने में काला लंबा सांप देखें तो यह शुब संकेत है इसका मतलब है कि आपको जल्द ही नौकरी में प्रमोशन और वेतन वृध्धी मिलने वाली है सपने में सुनहरे रंग का सांप देखने का मतलब सपने में सुनहरे रंग का सांप देखना बहुत ही शुब होता है यह धन लाब होने का इशारा देता है यदि ऐसा सपना कोई मननत मांगने और उसके पूरे होने के बाद आए तो मननत पूरी होने का चड़ावा देने में देरी ना करें सपने में गाय का दिखना स्वपन शास्त्र के अनुसार सपने में गाय का दिखना बेहद शुब माना गया है इस सपने का सीधा अर्थ है कि आपका जीवन उन्नती की ओर अग्रसर होने वाला है साथ ही आपका समाज में मान सम्मान बढ़ने वाला है क्योंकि सनातन धर्म में गाय को लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है यह सपना आपको जल्द ही धनवान बनने की तरफ संकेत करता है स्वपन शास्त्र के अनुसार माना जाता है कि सपने में मचली देखना शुब होता है इन्हें देवता का प्रतीक माना जाता है अगर सपने में मचली दिखे तो समझ लें कि आने वाले समय में कोई शुब काम होने वाला है सपने में सुनहरी मचली देखने का मतलब है कि कोई शुब समाचार मिलने वाला है सवपन शास्त्र के मुताबिक सपने में सफेद रंका कुट्ता दिखना शुब संकेत माना जाता है सफेद रंका कुट्ता जीवन में खुशाली और सकारात मक्ता लेकर आता है इससे धन और संपत्ती के योग बनते हैं, इसके साथ ही कारोबार में व्रिध्धी होती है. पाँचवा सपना सपने में ज़ाडू दिखाई देना इसका मतलब है कि आपको आकस्मिक धन की प्राप्ती हो सकती है और कोई शुब समाचार मिल सकता है, वहीं आपको किसी परेशानी से मुक्ती मिल सकती है, साथ ही आपको कोट कचहरी के मामलों में भी विजय मिल सकती है. स्वपन शास्त्र अनुसार अगर आप सपने में बाजार से जाडु खरीदते हुए देखते हैं तो यह एक शुब संकेत है चंटवा सपना सपने में दुलहन का दिखाई देना यह एक अच्छा संकेत माना जाता है यह सपना देखने के बाद आपके घर में जल्दी ही धेर सारी खुशिया आ सकती है और आपके जीवन में कोई भी परेशानी है तो उससे आपको छुटकारा मिल सकता है दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए धन्यवाद